किसी भी Mutual Fund स्कीम में अगर SIP करने का सोच रहे हो तो आज के सेशन में जो बात हम करने वाले हैं उसको बड़े ध्यान से समझिएगा, क्योंकि अगर इसमें गोलमाल किया, इसमें थोड़ी सी भी गलती दिखाई, लापरवाही दिखाई, तो सर एक करोड़ का नुकसान हो सकता है। एक करोड़ का आपका जो लाखों या करोड़ों का रिटर्न बन रहा था उसमें बहुत बड़ा अमाउंट घट के आपको मिलेगा, बहुत बड़ा अमाउंट। कैसे, या ध्यान से समझिएगा। आज सर मान लेते हैं दो दोस्त हैं, एक है अमित और दूसरा है राज। अमित पांच हजार रुपए पर मंथ इन्वेस्ट कर रहा है, तीस साल तक करेगा। राज भी वही कर रहा है, पांच हजार रुपए पर मंथ इन्वेस्ट कर रहा है, तीस साल तक करेगा। अलग अलग Mutual Fund में नहीं, सेम Mutual Fund में, सेम स्कीम में, इवन सेम फंड मैनेजर भी है दोनों का, मतलब डिट्टो सब कुछ सेम है। लेकिन फिर भी अमित को तीस साल बाद सर साढ़े तीन करोड़ मिलेगा, लेकिन राज को 4.4 करोड़ मिलेगा। कैसे? ये आपके साथ भी हो सकता है। आपने जो मान के रखा है कि आपको 20 साल बाद या 10 साल बाद या जो भी आपने कर रखा हो आपको एक करोड़ मिलेगा, लेकिन वहीं आपका दोस्त, आपका कोई पड़ोसी, रिश्तेदार उसी फंड में, उसी स्कीम में इन्वेस्ट करके आप एक करोड़ लोगे, लेकिन वो दो करोड़ ले लेगा, तो खुजली कितनी तेज होगी जरा सोचो। आदमी आज के समय में अपने दुख से दुखी नहीं है, दूसरों के सुख से दुखी है। ऐसा अगर हो गया, सोचो कितना बड़ा दुख का बात है। आपको हमने हमको एक करोड़, उसको दो करोड़, सेम स्कीम में ऐसे सुसाइड उसाइड कर लेगा आदमी फिर। <laughs> खैर समझते हैं इसको कैसे होगा। देखो सर, ये होता है एक कॉन्सेप्ट की वजह से, जिस कॉन्सेप्ट को कहते हैं Regular Plan या ग्रोथ प्लान। एक फंड एक होता है रेगुलर। आप कोई भी Mutual Fund स्कीम में इन्वेस्ट करो ना सर, या तो रेगुलर होगा या ग्रोथ, सॉरी रेगुलर होगा या डायरेक्ट फंड होगा। Small cap, large cap, flexi cap, कोई भी कैसा भी करो उसमें रेगुलर और ग्रोथ सब में होता है। एक स्कीम में ये दोनों होगा, जिस भी स्कीम में करो ये दोनों होगा। फर्क क्या होता है, रेगुलर में जब आप इन्वेस्ट करते हो ना, तो रेगुलर में ये हो आप, यू, और ये है Mutual Fund वाली company, AMC, asset management company, कुछ भी कहो सर, आप दोनों के बीच में आ जाता है एक डिस्ट्रीब्यूटर। जब आप ऑफलाइन किसी से Mutual Fund वगैरह खरीदते हो या किसी डिस्ट्रीब्यूटर से आप खरीदते हो तो सर फ्री में तो होगा नहीं ना, उसको भी तो अपना घर बार चलाना है, तो एक कमीशन इसका भी बन जाता है। एक कमीशन आपसे नहीं लेगा। आप अगर पांच हजार रुपये महीना Mutual Fund वाली कंपनी में डाल रहे हो तो पांच हजार रुपये आपकी जेब से जाकर के यहां पांच हजार नहीं पहुंचेगा, यहां थोड़ा सा निकल करके इसके पास चला आएगा। कैसे समझाता हूं।
तो आपका पैसा जाएगा इसके पास और इससे जाएगा Mutual Fund वाली कंपनी के पास। होगा क्या सर, एक्सपेंस रेशियो आपको पता है, हर Mutual Fund वाली कंपनी आपसे एक्सपेंस रेशियो लेती है एज अ कमीशन, ठीक है, एक परसेंट, दो परसेंट, कुछ आधा परसेंट, कुछ zero point eight percent, zero point seven percent, जो भी। सर किसी स्कीम में अगर उस स्कीम में एक परसेंट एक्सपेंस रेशियो लगने वाला था ना, कमीशन लगने वाला था, तो because of regular sir वो दो परसेंट हो जाएगा। सर डबल डबल का फर्क आ जाता है। 0.5 परसेंट जहां लगने वाला था पता चले अब वहां एक परसेंट लगेगा, जहां एक परसेंट लगने वाला था पता चले दो परसेंट लगेगा, because of regular. अब छोटी सी चीज नहीं देखते सर, किसी भी प्लान को खरीदने से पहले ना ये देख लिया करो वो रेगुलर है डायरेक्ट है। आपको डायरेक्ट में ही करना है, रेगुलर में नहीं करना। अच्छा रेगुलर में कब आप करते हो? जब डिस्ट्रीब्यूटर से ले रहे हो और आपको support time to time distributor का चाहिए होता है कि भैया हमारी मदद करेगा, कुछ गड़बड़ ठीक करेगा, हमारा आंसू सू पोंछते रहेगा, हमको रोना वोना आएगा, हमको कभी पेट उठ दर्द हो गया दवाई पहुंचा देगा हमको, ऐसा कोई है आपका तो ठीक है रेगुलर ले लेना, लेकिन फर्क बहुत मोटा पड़ता है। कैसे भी दिखाऊंगा लाइव आपको, आज फोन में भी आपको दिखाऊंगा कौन कौन से फंड कैसे आपको चूज करते हो वो भी बताऊंगा। तो सर यहां एक का दो परसेंट हो गया। अब आपको लग रहा होगा एक का दो हो गया, अरे छोटा सा परसेंट है, एक परसेंट का दो परसेंट, अब इंपैक्ट दिखाता हूं ना। वहीं आप अगर Direct Plan लेते हो सर, डायरेक्ट, तो डायरेक्ट में आप और Mutual Fund डायरेक्ट हो, डायरेक्ट, बीच में कोई नहीं है, ठीक है, बीच में गया कोई नहीं, एकदम डायरेक्ट कनेक्शन, रिश्ता रिश्ता दिलों का जुड़ गया। तो उसमें जहां दो परसेंट लगने वाला था अब लगेगा इधर सिर्फ एक परसेंट। अब जरा इसका इंपैक्ट समझो सर, इसका इंपैक्ट कुछ ऐसा होता है, कहां चला गया ये, क्या खुल गया? हमने गूगल पे सर्च कर लिया, क्या सर्च कर लिया है, SIP कैलकुलेटर, और SIP कैलकुलेटर आ गया तो कोई भी इसमें आप खोल लेना। अब यहां पर जैसे राज और अमित का हमने एग्जाम्पल लिया, तो राज और अमित लिया था ना, एग्जाम्पल लिया था कि नहीं लिया था, कहीं बोल तो नहीं गया मैं, देख लूं जरा। हाँ ले लिया था, मैं कई बार भूल जाता हूं भैया, बादाम वादाम खाने की जरूरत है लग रहा है, ठीक है। तो हमने पांच हजार रुपए राज वाला और अमित वाला दोनों का ले लिया। सर अमित ने रेगुलर में किया था और राज ने डायरेक्ट में किया था। अभी पहले अमित वाला समझ लेते हैं। सर पंद्रह परसेंट का रिटर्न हम एनुअल मान लेते हैं मिल रहा है। क्यों मिलता है पंद्रह परसेंट? हमने ये बहुत सारे सेशन में बात कर लिया है, ठीक है। ऑन एन एवरेज हिस्ट्री के बेस पे अगर आप निफ्टी का बीस साल का इतिहास देखते हो तो लगभग पंद्रह परसेंट से ऊपर का रिटर्न है, तो हम भी यही मान लेते हैं कि Mutual Fund में पंद्रह परसेंट से ऊपर का रिटर्न, ठीक है। तो हमने पंद्रह परसेंट उस हिसाब से ले लिया। सर अमित को मिला साढ़े तीन करोड़, पांच हजार रुपए तीस साल तक, पंद्रह परसेंट के हिसाब से साढ़े तीन करोड़ अमित को मिला। लेकिन राज ने डायरेक्ट में Invest किया था, डायरेक्ट फंड में, तो उसको एक परसेंट का फायदा मिलेगा ना, दो परसेंट की वजह से एक ही परसेंट लग रहा है तो एक परसेंट ज्यादा मिलेगा उसको।
तो हमने वो एक परसेंट रिटर्न में ही ऐड कर दिया, क्योंकि रिटर्न ही तो बढ़ के मिलेगा ना। तो रिटर्न जब बढ़ के मिलेगा तो हमने रिटर्न में ही वो ऐड कर दिया एक परसेंट। सर साढ़े चार करोड़ मिल रहा है, उस बेचारे को साढ़े तीन, इस बेचारे को नहीं, ये बेचारा नहीं हुआ, अमित बेचारा हुआ ना, ये बेचारा, इसको तो साढ़े चार करोड़ मिला। तो आप भी देखना कहीं आपने ऐसा ना कर रखा हो और आपका पड़ोसी आपका दोस्त वैसा ना कर रखा हो, फिर आपको बड़ा नुकसान हो जाए, बहुत बहुत तकलीफ होता है भाई। दूसरे को ज़्यादा मिल जाए बहुत तकलीफ होता है, खुद को कम मिले चलेगा लेकिन दूसरे को ज़्यादा नहीं मिलना चाहिए, ठीक। तो ये खेल होता है भैया डायरेक्ट और रेगुलर का। एक्सपेंस रेशियो बढ़ जाता है Regular Plan में और एक्सपेंस रेशियो घट जाता है। क्यों? क्योंकि बीच में डिस्ट्रीब्यूटर आ जाता है रेगुलर में, ठीक। तो आपको कोई सजेस्ट करे ना, आप या सजेस्ट करे या कहीं से भी किधर से भी लो, उससे पूछ लेना सर। अगर आप ऑनलाइन नहीं ले रहे हो, ऑफलाइन ले रहे हो, उससे पूछ लेना रेगुलर है कि डायरेक्ट है। हालांकि डिस्ट्रीब्यूटर आपको डायरेक्ट क्यों बेचेगा, उसका फिर कमीशन नहीं है, उसका कमीशन तो रेगुलर में बनेगा। तो यहां पर आपको जरा ध्यान देने की जरूरत है, लॉन्ग टर्म में बड़ा बड़ा इंपैक्ट ऐसे क्रिएट होता है। अच्छा, डायरेक्ट में भी जाने के बाद आपको एक और चीज ध्यान रखना है सर, दो तरह का और मिलेगा। एक मिलेगा डिविडेंड बेस्ड प्लान, डायरेक्ट में ही, डायरेक्ट में जाने के बाद डिविडेंड बेस्ड कह लो या बोनस बेस्ड कह लो, ठीक है। आपको कुछ ना कुछ सालाना बोनस मिलता रहेगा या डिविडेंड मिला, मिलता रहेगा। हमने लास्ट सेशन एसडब्ल्यूपी पर किया था, सिस्टमैटिक विड्रॉल। आप Mutual Fund से टाइम टू टाइम महीने का महीना पैसा निकाल सकते हो, वो भी तो वो इस कैटेगरी में आता है, ठीक है। लेकिन इस कैटेगरी में जाने का मतलब, चूंकि टाइम टू टाइम आपको पैसा मिल भी रहा है ना, तो आप सोचोगे तीस साल बाद, चालीस साल बाद, पचास साल बाद बहुत मोटा फंड, तो मोटा फंड आपको मिलेगा नहीं, क्योंकि टाइम टू टाइम विड्रॉ भी तो हो रहा है, निकल भी तो रहा है। दूसरा होता है सर ग्रोथ प्लान। तो मेरे हिसाब से अगर आप बड़ा वेल्थ क्रिएट करना चाहते हो तो आपको ग्रोथ में जाना चाहिए। अगर मंथली या एनुअली कुछ पैसा आपको चाहिए Mutual Fund से तो नो डाउट आप इसमें जाइए, ठीक है। एसडब्ल्यूपी इसी कैटेगरी में आता है। लेकिन अगर आपको लंबे समय बाद बड़ा वेल्थ क्रिएट करना है, आपको महीने भर या हर साल कुछ निकालने की रिक्वायरमेंट नहीं है, तो ग्रोथ में जाइए। लंबे समय में कंपाउंडिंग का बहुत तगड़ा फायदा आपको यहां मिलेगा। तो ध्यान दीजिएगा, रेगुलर और डायरेक्ट आपको देखना ही देखना है, डायरेक्ट बेस्ट है। उसके बाद डिविडेंड बेस्ड या बोनस बेस्ड या ग्रोथ बेस्ड, ये जरूर देख लेना आप, ठीक है। इसको ले लोगे तो डिविडेंड पता चले हर हर साल कुछ ना कुछ मिल रहा है, तो आपको देखने में अच्छा लगेगा, अरे बैंक में कुछ पैसा आ रहा है हमको, दस दस हजार रुपये हर साल आ रहा है, बढ़िया लग रहा है। लेकिन उसके चक्कर में कंपाउंडिंग इंपैक्ट होगा ना चाचा। लंबे समय तक अगर वो फंड जमा है तो कंपाउंडिंग का फायदा आपको वहां कम मिलेगा। तो इसीलिए वेल्थ क्रिएट करने के लिए ये वाला, ठीक, इतनी बात समझ में आ रही है। अब जरा मोबाइल पर कुछ चीजें आपको लाइव एग्जांपल करके दिखाता हूं, जैसे इसमें एग्जिट लोड का भी फंड आता है एक्सपेंस रेशियो के साथ साथ, टैक्स, टीडीएस, वो सब भी बता देता हूं आज आपको, आज के आपको सेशन में। मैं मोबाइल पर अपनी स्क्रीन शेयर कर देता हूं।
हाँ, अब आपको मेरी स्क्रीन दिख रही होगी और मैं खोल लेता हूं सर एंजल वन। हट जाओ भैया। तो हमने खोल लिया सर एंजल वन। अच्छा, पहले ही बता देता हूं, एंजल वन ने हमारे को पैसे नहीं दिए हैं इस वीडियो को, इस स्क्रीन को दिखाने के लिए। एंजल वन हमारा स्पॉन्सर्ड, स्पॉन्सर नहीं है इस वीडियो के लिए। हाँ, हम एफिलिएट पार्टनर जरूर हैं। डिस्क्रिप्शन में हमने डाउनलोड करने का लिंक दे रखा है, उस लिंक से अगर आप एंजल वन डाउनलोड करके आप भी Mutual Fund में इन्वेस्ट करते हो तो थोड़ा बहुत अपने पास आ जाएगा, उतना तो समझते ही आप, ठीक है। तो यहां पर हम आ गए सर, यहां पर हम क्लिक कर देते हैं। उसके बाद हम नीचे स्क्रॉल डाउन करके इस पे क्लिक कर देते हैं SIP विद 500 में। सर इस पे जब आप क्लिक करोगे तो आपको देखो जो लिस्ट मिल रही है सर, यहाँ पे देखो लिख के आ रहा है direct, sorry direct plan growth, growth भी है डायरेक्ट भी है। सर यहाँ पे भी देखो direct plan growth, direct plan growth, ये सब लार्ज कैप है, तो लार्ज कैप ज़्यादा सेफ होता है। मैं हमेशा लार्ज कैप ही रिकमेंड करता हूँ क्योंकि पैसे की सेफ्टी ज़्यादा ज़रूरी है। मैं स्मॉल कैप में कई बार ज़्यादा रिटर्न आपको मिल जाता है, मिड कैप में ज़्यादा आपको रिटर्न मिल जाता है। मुझे अच्छा लगता है, रिकमेंडेशन मैं नहीं कहूँगा, मुझे अच्छा लगता है या तो फ्लेक्सी वाला या फिर लार्ज कैप, क्योंकि मैं पहले भी कह चुका हूँ सर 10 का 20 ना हो चलेगा, लेकिन 10 का 5 नहीं होना चाहिए, मेरे लिए वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये एंजल के हिसाब से देखो टॉप रेटेड है, तो मैंने सोचा चलो एंजल के हिसाब से टॉप रेटेड है तो इसी की बात कर लेते हैं, और मैंने भी देखा मुझे भी थोड़ा ठीक लगा। तो सबसे पहला वाला मैं खोल लेता हूं, SBI blue chip fund direct plan growth, growth, इस पर मैं क्लिक कर लेता हूं, ठीक है। इस पर क्लिक करूंगा तो डिटेल आ जाएगा, अदरवाइज पे करके यहां से डायरेक्ट SIP शुरू हो सकती है, वो तो आपको पता ही है। अब ध्यान से समझिएगा सर, यहां पर यह बता रहा है सर देखो बीस, बीस परसेंट का रिटर्न 3 साल में, ठीक है, बढ़िया है 3 साल में। लेकिन अगर मैं ऑल देखूं तो ऑल ये 2014 से दिखा रहा है, तो सी ए जी आर चौदह पॉइंट नाइन सेवन मतलब लगभग 15% के हिसाब से दिखा रहा है ये। इसी हिसाब से अगर मैं 30 साल का देखूं, सर ये फंड में रिकमेंडेशन नहीं है, ऐसा मत समझ लेना मैं रिकमेंड कर रहा हूं, बिल्कुल नहीं, मैं एग्जांपल ले रहा हूं, ठीक है। <laughs> इसी हिसाब से इस फंड का मैं लास्ट, अ, परफॉर्मेंस के बेस पे अगर 5,000 रुपये आप इसमें इन्वेस्ट कर रहे हो जैसा, और 21% इसने अभी तक निकाल के दिया है, और 5 साल के लिए फंड छोड़ो तो ये कितना दे रहा है सर, ये टोटल दे रहा है 5,32,000। इसी तरीके से आप कैलकुलेट करोगे 30 साल के लिए तो 30 साल अगर 21% ये देता रहा, जो कि बहुत मुश्किल है, 15% ही मानो, लेकिन अगर 21 भी दे दिया तो ये 14 करोड़ छियानवे लाख रुपए ये टोटल ये बन के आ रहा है, सॉरी टोटल ये बन के आ रहा है। लेकिन इस किसी भी Mutual Fund में इन्वेस्ट करने से पहले आप जरा ध्यान से कुछ चीज़ें आपको देखनी है। ये तो चलो मैंने ऐसे ही एक कैलकुलेशन ले लिया, लेकिन समझने वाली चीज़ ये है सर, सर एक्सपेंस रेशियो देखो यहां दिख रहा है, ये डायरेक्ट है, इसकी वजह से 0.87% है। अगर यही रेगुलर होता तो हो सकता है 1.5% या 2% चला जाता, और जिसकी वजह से 1 करोड़ आपका आपके पास ना करके, समझ रहे हो ना, <laughs> तो वो हो जाता। दूसरी बात, exit load. Sir exit load, exit load क्या होता है? देखो यहां साफ साफ लिखा हुआ है, 1% लगेगा sir if redeemed switch out एक साल के अंदर, जिस दिन से आपने Invest किया, आपका अलॉटमेंट मिल गया आपको Mutual Fund वाला, उससे एक साल के अंदर आपने अगर Invest कर लिया तो आपके टोटल फंड का गेन का नहीं, ऐसा नहीं दस हजार रुपये दिया और आपका गेन एक हजार रुपये है तो एक हजार पर एक परसेंट लगेगा, ऐसा नहीं। टोटल अगर आपका ग्यारह हजार रुपये फंड बना है सर, उस ग्यारह हजार पर एक परसेंट आपका लगेगा अगर एक साल के अंदर ही आप रफू चक्कर हो जाते हो, भाई हमको करना, करना, हमको विड्रॉ करना है या कोई जरूरत हो गया आप, तो ये लगेगा। लेकिन ये कह भी रहा है कि नील लगेगा, नील अगर एक साल के बाद विड्रॉ करोगे, एक साल के बाद। कुछ लोगों को कंफ्यूजन होता है कि पहले साल इतना लगेगा, दूसरे साल इतना लगेगा, तीसरे साल कुछ नहीं लगेगा। सर ऐसा कुछ नहीं है। बात यह है कि एक साल के अंदर निकालोगे तो लगेगा ही लगेगा, एक साल के बाद निकालोगे तो नहीं लगेगा। आप पूछोगे सर एक्सपेंस रेशियो भी लगेगा और एग्जिट लोड भी लगेगा। हाँ, एक साल के अंदर एक्सपेंस रेशियो तो हमेशा तक लगता रहेगा जब तक आपका फंड में है। एक साल के अंदर निकालो, उसके बाद निकालो, एक्सपेंस रेशियो तो Mutual Fund वाली कंपनी ले रही हो तो लेगी ही लेगी। एग्जिट लोड भी वही ले रही है, लेकिन एक ये बेसिकली एक लॉकिंग क्रिएट करने के लिए होता है। कंपनी कहती है कि भैया तुम हमारे पास फंड छोड़ो, अभी भी आए हो तुरंत चले जाओगे, थोड़ा रुको यार, नाश्ता पानी करो, एक ही साल तो हुआ है अभी, खाना पीना खा के जाना, दो तीन साल रुको, दस साल रुको, ऐसा कहने का मतलब है Mutual Fund वाली कंपनी का, ठीक है। तो एग्जिट लोड ये होता है। अच्छा, बात टैक्स की, बहुत सारे कमेंट्स में आपने पूछा सर टैक्स क्या लगता है। सर टैक्स, पहली चीज तो ये समझो कि आपकी इनकम स्लैब, जो स्लैब में आ रहे हो उस स्लैब के हिसाब से तो लगेगा, और एक साल के अंदर अगर आप निकाल रहे हो, जैसे यहां पर देखो एक साल के अंदर आप निकाल रहे हो तो पहले तो एग्जिट लोड लगेगा, पंद्रह परसेंट टैक्स लगेगा गेन्स पर। यहां गेन्स पर कह रहा है, यानी कि अगर आपका दस हजार रुपए इन्वेस्टेड है और उसमें एक हजार रुपए गेन है तो सर उस एक हजार पर पंद्रह परसेंट लगेगा, ठीक है, ऐसा नहीं है कि ग्यारह हजार पर लगेगा। अच्छा, अगला देखो विड्रॉल आफ्टर वन ईयर, अगर एक साल बाद निकालोगे तो ये कह रहा है दस परसेंट लगेगा। एक साल के अंदर निकाल रहे थे तो पंद्रह परसेंट गेन्स पर यानी प्रॉफिट पर, लेकिन विड्रॉल अगर एक साल बाद करोगे तो दस परसेंट लगेगा आपके गेन पर, अगेन ये गेन पर। और अगर एक लाख, अच्छा ये अच्छी बात है, ध्यान से सुनो सर, अगर एक लाख से ऊपर आपका गेन है, एक लाख से ऊपर अगर आपका गेन है तो ही ये दस परसेंट लगेगा। अगर एक लाख से कम है तो अरे ये तो गरीब आदमी है, ज्यादा इसको मिला नहीं, छोड़ दो इसको, तो नहीं लगेगा टैक्स, ठीक।
तो ये बात हो गई। बाकी बाकी तो नॉर्मल चीज़ है, बाकी आप स्क्रॉल डाउन करके खुद ही देख सकते हो। तो कोई भी Mutual Fund में इन्वेस्ट करने से पहले आपको ये दो तीन चीज़ें ज़रूर देखनी है सर। वो रेगुलर है कि डायरेक्ट है, ग्रोथ है या डिविडेंड बेस्ड प्लान है, बोनस बेस्ड प्लान है। बाकी स्मॉल कैप लार्ज कैप वगैरह वो सब तो हमने पहले के सेशंस में क्लियर कर ही दिया है। म्यूचुअल मैं रिकमेंड करूंगा अगर Mutual Fund में इन्वेस्ट करने का सोच रहे हो, अभी तक नहीं किया तो पूरा Playlist देख लो, पूरा Playlist डिस्क्रिप्शन में लिंक है, पूरा Playlist देखो, समझो। क्योंकि बात अभी भले ही पाँच सौ रुपये महीना या हज़ार रुपये महीना या पाँच सौ रुपये महीना, पाँच हज़ार रुपये महीना हो सकता है, लेकिन लंबे समय में ये सर करोड़ों बन के आने वाला है। वो एक करोड़ का पचास लाख रह जाए या पाँच करोड़ का ढाई करोड़ रह जाए, चार करोड़ रह जाए, तो ठीक बात नहीं है ना। थोड़ा समय लगा लो, अच्छे से वीडियो देख लो, सेशन देख लो, तब जाके इन्वेस्ट करना। और एंजल पे अगर करना है तो आपको मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, उससे आप डाउनलोड करके कर सकते हो। बाकी आज के सेशन में अगर मज़ा आया, बुद्धि खोलने वाली इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करी, तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बता दो कि मज़ा आ गया, लिख के बताइए।